दोस्तों 2024 का लोकसभा चुनाव आने वाला है और सभी पार्टियाँ अपना दमखम दिखाने में लगी हुई हैं। वहीं चुनाव आयोग पर आए दिन निशाना साधा जाता है। चुनाव आयोग पर हमेशा आरोप रहता है कि वह सही ढंग से काम नहीं करता। इस debate में anjana om kashyap ने आलोक शर्मा से पूछा कि क्या कर्नाटक इलेक्शन में कांग्रेस ने चुनाव आयोग से सेटिंग कर ली थी, तो आलोक शर्मा ने क्या गजब का उत्तर दिया है।
पिक्चर चालू करो बे।
आलोक शर्मा जी, कर्नाटक में क्या आपने चुनाव आयोग से बात कर ली थी?
देखिए, मुझे लगता है सबसे पहले बेचारे से शुरू कर देते हैं। ये तीनों बेचारे हैं, तीनों के साथ मिलकर सरकार चलाई है इन्होंने। अब ये बेचारे हो गए, सपा के साथ भी, जेडीयू के साथ भी और एलजेपी के साथ भी। तो मुझे लगता है जब आदमी इंसान बोले तो इतना भावुक ना हो कि
नहीं नहीं, जेडीयू यहाँ मतलब सपा और जेडीयू,
सॉरी आरजेडी है, मैं माफी चाहूँगा, आरजेडी के साथ नहीं बनाई, लेकिन दो लोगों के साथ बनाई।
आरजेडी, आरजेडी के साथ हाँ कभी नहीं बनाई आरजेडी।
लेकिन जिन लोगों के साथ सरकारें बनाई, सपा के साथ, बसपा के साथ, नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी, सभी के साथ सरकारें बनाई। वो कभी कोई बेचारा हो जाता, कोई, कोई देशद्रोही हो जाता है।
आप अनुराग जी की भी पोल खोल रहे हैं, सुधांशु जी की तो खोल ही रहे हैं, इनको इनकी भी खोल।
देखिए, इतिहास, इतिहास के फैक्ट्स को नहीं बदला जा सकता है।
ओ।
फिर अभी बात आती है कि साहब वो विदेश की धरती पर, मोदी जी तो विदेश की धरती पर कहते थे 2014 से पहले जिसका इस देश में जन्म होता है उसको शर्म आती। नोटबंदी पे क्या क्या कहा, आज का वो विषय नहीं है, मैं उस पर नहीं जाना चाहता। जिस पार्टी के नेता जो कहते हैं कि मैं सबसे बड़ा विश्वगुरु हूँ और उनके पार्टी के लोग बोलते हैं, विदेश की तो छोड़ दीजिए, हिंदुस्तान की धरती पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर सकते, चार लाइन बिना टेलीप्रॉम्प्टर के नहीं पढ़ सकते हैं, लेकिन उनका संवाद बहुत अच्छा है। दूसरों पर सवाल उठाते हैं कि उनको क्यों वहाँ क्यों बुलाता, वहाँ क्यों, अरे भाई संवाद जो करेगा उसको बुलाएँगे। आदमी दस चीजें बोलेगा तो IT cell उसमें से दो निकाल के तरोड़ मरोड़ के बताएगा ही। लेकिन माननीय राहुल गांधी जी को बधाई देते हैं कि वो जाकर चाहे अपनी भर्ती हो, चाहे राफेल का मुद्दा हो और चाहे कोई मुद्दा हो, चाहे वो अडानी का मुद्दा हो और चाहे कोई विदेशों में जाकर बात करने की बात हो, ये देश और विदेश शायद मेरे साथी भूल गए कि किस तरह से इन्हीं की सरकार में leader of opposition Arun Jaitley ji थे। उन्होंने तो स्वयं कहा था कि अब विदेश की धरती और हमारी धरती क्या होती है, क्या हमारा रोज राज्यसभा और लोकसभा का टीवी विदेशों में नहीं देखा जाता, क्या
सही पकड़े हैं।
दूरदर्शन विदेशों में नहीं देखा जाता? उन्हीं का स्टेटमेंट है। लेकिन ठीक है, आज एजेंडा चल रहा है। मैं फिर कहूँगा, अब हमें सुनक साहब बताएँगे कि गौ माता की पूजा कैसे की जाती। उनका फोटो तो बीफ खाते भी आया था, सीखेंगे कुछ उनसे आप। मुझे लगता है कि तर्क पर जो मुद्दे हैं उन पर बात की जाए तो ज्यादा अच्छा है। अब आते हैं हम कौन किसके साथ है, जो कहा गया कि सब बेचारे। मैं कहूँगा कि आज पूरी जनता को आप बेचारा समझ रहे हैं और आपने कहीं ना कहीं चाहे रोजगार का मुद्दा हो, महँगाई का मुद्दा हो, बेचारा बना दिया। कारण क्या है कि आपने सब कुछ सेंट्रलाइज करके एक व्यक्ति दो व्यक्तियों के हाथ में दे दिया है सब कुछ। आज लोकतंत्र रो रहा है, कराह रहा है। कैसे? सीबीआई का डायरेक्टर अपनी पेंशन नहीं ले पाता, चार चार साल हो जाते हैं, उसका पता ही नहीं केस का कहां पर है। आज इलेक्शन कमीशन के पास कर्नाटक के अंदर पचासियों कंप्लेंट की जाती है, एक पर एक्शन नहीं होता है। ना इलेक्शन कमीशन ये बताता है कंप्लेंट ठीक है, ना ये बताता है कि कंप्लेंट खराब है। क्या आपको ये नहीं पता कि कोरोना के में जब गंगा के किनारे लाशें बही थी तो क्या विदेशी मैगजीन्स ने नहीं छापा था? तब तो हमारा नाम हुआ था। सात सौ किसान जब यहाँ पर बॉर्डर पर मरे तब तो नाम हुआ था। गोली मारो वालों को जब मंत्री बनाया था मोदी जी ने तो क्या आर्टिकल नहीं छपे थे? सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि हेट स्पीच पर एफआईआर कीजिए, तो क्या वो news विदेशों में नहीं जाती? वो बॉर्डर पे आप सील कर देते हैं क्या? चीन घुस गया हमारी भूमि पर। वो मैगजीन सबसे पहले किसने पब्लिश की थी? वो सैटेलाइट इमेजेस किसने दी थी? इसी यूएस ने दी थी।
तब तो बहुत मान सम्मान हुआ था। अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए दूसरों पर उंगली उठाना बीजेपी का काम हो गया।
ठीक है, एक छोटा सा जवाब दे दीजिए फिर हम्म।
जयशंकर प्रसाद जी से तो हम पूछना चाहते हैं कि नौ साल में विदेश नीति का भट्टा बैठा दिया आपने और आज आपने मोदी साहब की पोल खोल दी। मोदी साहब कह रहे थे ना कोई घुसा है, ना कोई आया है, ना कोई गया है। और कल का जो आपका इंटरव्यू है सब कुछ बता रहा है कि हम किस तरह से विदेश नीति के फ्रंट पर फेल हुए।
कर्नाटक।